अगर आप एक यूट्यूबर है और यहाँ पे आप जैसे अपनी वीडियो को आड करते हैं, डिस्क्रिप्शन उसका देने की कोशिश करते हैं और कोई लिंक अगरा आड कर लेते हैं तो इस तरीके से आपको दिखाया जाता है अब सबसे पहले एक्स्टरनल लिंक्स क्या होते हैं वो समझें तो मानली जाप यूट्यूब के अलावा कोई लिंक्स जो है अपने डिस्क्रिप्शन में डालते हैं इंस्टाग्राम की हो गई या फिर टेलेग्राम की हो गई या फिर दूसरी अपकी वेबसाइट वगरा है उसकी अगर आप लिंक कर लेते डिस्क्रिप्शन के अंदर तो वह एक्स्टरनल हो जाएगी बाकि अगर आप अपने ही खुद के वीडियो के लिंक के आप एड करोगे तो इंटरनल हो जाएगा ठीक है एक्स्टरनल मतलब बाहर की लिंक से यूट्यूब के प्लेटफॉर् या फिर कंप्लेट वीडियो वरिविक्शन बैसिकली आप यह जो है चीज काफिसार लोगे की अल्रेडी कंप्लीट हो जाती है मतलब कंप्लीट होती है अब जो नया यूट्यूब का रोल्स है उसके रिगार्डिंग तो यह हम कंप्लेट कर जाते तो आपको क्लिक करना है यूट्यूब के अंदर जाना है मतलब यहां पे मैं आपको पता भी देता हूँ किस तरह से करना है ठीक है आपको अपने वाइटी स्टूडियो में आ जाना है गूगल क्रोम के अंदर आपको वाइटी स्टूडियो खोल लेना है उसके बाद सेटिंग के उपर क्लिक करना ह और यहाँ पे channels के उपर आपको चले जाना है ठीक है channels के उपर आनेक बाद यहाँ पे देखे future eligibility लिखाए तो इसके अंदर आ जाना है और यहाँ पे तीन option मिल जाएगी जैसे कि हमारी तो already हम on कर रखते हैं इसके बिना हम YouTube नहीं on कर सकते हैं बाके यहाँ पे तीसरा है advanced feature तो के उपर आपको क्लिक करना है या आप देखे यह already enabled है तो आपको just इसको enable कर देना है इसे enable करने के लिए आपके पास तीन option दिए जाते है जैसे video verification हो channel history हो या फिर valid ID हो ठीक है तो अगर आप इसके enable कर लेते हैं तो यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़े यूज कर पाऊगे तो इसको आपको यहाँ पर enable कर लेना होगा ठीक है तो आप यहाँ से directly enable कर सकते हैं बाकि आप यह वारा enable है इस वज़े से हम अगला process आप आपको नहीं दिखाएंगे